शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें आपको घबराने की कोई जरुवत नहीं है हम सब है ना आपके साथ और आज के इस ऑपरेशन के बाद आपकी हाथ के तकलीफ भी खतम हो जाएगी बड़ा जैसे हमारी तकलीफ की बहुत फिक्र है तुम्हें हमारी बात नहीं मानने से भी हमें बहुत तकलीफ होती है पता है आपको जाद है ने डॉक्टर ने क्या का था अवे तनाव के वज़ा से बीपी भड़ा ना तो तो तीन दीन होवा रहना पड़ जाएगा नहीं, हमारी एक दिन से भी जादा नहीं रहेंगा, हम बहुत है रहे है इसलिए शान्त रहिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा तनूजा, चिंता मत कीजी, सब अच्छा होगा अभे, मैं भी तिरे साथ चलता हूँ अभे, तेरी जरुट पर सकती है, और मैंने वकील से बात कर लिये, शाम तक जाएदाद के ट्रांस्वर वेपर्स रेडी हो जाएगा चलिए वर्ना दियर हो जाएगे देर बिल्कुल नहीं लेगी, क्योंकि ये आउपरेशन ही अपने आप में मुश्किल नहीं है, हम मसल टीशू को ठीक करने के लिए और्थ्रोस्कोपी करेंगे, जिसमें इनकी स्कीन में थोड़ा सा इंसीशं करेंगे, अब लेटेस्ट इंस्रूमेंट्स हैं तो ये सब करन अपरेशन के बाद ममी का दर्द तो ठीक हो जाएगा ना, अब देखिए ऑपरेशन के बाद थोड़ी सी तकलिफ तो रहेगी, लेकिन आइसपैक से सिखाई करने से काफी आराम मेलेगा, वैसी ये जितना ही रेस्ट करेंगी, उतना ही इनके लिए फायदा होगा, तरुजी आप बिलकुल मत गप रहे हैं, हम सब यहाँ हैं अबे, तु देखना, चाची की सजरी अच्छेज हो जाएगी, बिलकुल ठीक हो जाएगी, तु तु चिंता मत कहें, सब दीक हो जाएगा, अबेटा, आप दोने घर जा, हम यहाँ हैं, अबे, अबे, आप कागस की काम पूरे करो, टाइम बेस मत करो अबे, तु दीक हो जाएगी, तु तु दीक हो जाएगी, तु अबे रिएग यहाँ हो जाएगी, तु तु दूएगे पूरे के अबेष्ट दू स्वाराइग् झाल झाल श्रदा, क्या थो उच्रियों? साइन करो. नहीं, मैं पेपर्स पर साइन नहीं करोंगे. ताउल जी ने बहुत वरोसा करके, यह हम पर जिम्मदारी सौपी थी. और यहीं उनकी आखरी इच्छा थी. इसलिए, मैं पेपर्स पर साइन नहीं करोंगे. अगर यहीं तमाशा करना था, तो सीधा सीधा बोल देती ना? यह ड्रामा करने के क्या सब्रहत थी? तुम नहीं कहा था हमें जायदाद में से कुछ नहीं चाहिए. फिर तुम अपनी बात से क्यों हो कर रही हो? हाँ, मैंने ही कहा था. लेकिन अब मैं ही यह बात कह रही हूँ कि मैं इनका अगज़ाद पर साइन नहीं करोंगे. अखिर मन में पैदा हो ही गया ना लालेश पैसे का? हमें तो पता ही था, पैसे देखके यह बदल जाएंगी और यह तो अच्छा मने का सिर्फ नाटक करती है. जायदाद में बड़ा हिस्सा क्या देखा, मनी बदल गया. राज करने का मौका जो मिला है, यह मौका कैसे छोड़ेंगी अब? केर्थी, तुम इस परिवार के बारे में कितना सोचती हो? यह बात हमें से किसी से छिपी नहीं है. लेकिन हमें एक ही बात का अखसोस है, कि तुम अपनी ही सगी बहन को इतना ही समझ पाई हो? खेर, तुम जो कह रही हो, ऐसा श्रद्धा कभी नहीं करेगी. यह बाद हम सब बहुत अच्छे से जानते और तुम भी जान लो. अगर ऐसा है बहाजी, तो आप ही बताए ना, श्रद्धा सायन क्यों नहीं कर रही हैं? किन से क्या पूछ रहा है आप अरूंजी, इनके लिए तो दीदू हमेशा ही सही होती है, हमसे पूछे हमें तो पहले से पता था कि यह यह नाटक करेंगी अच्छा बनने का अच्छा बनने का नाटक करकर जायदाद का बड़ा हिसा लेलिया यही तो यह चाती थी, कबसे इंदिधार कर रही थी इस दिन का? अभे, तू इसमें श्रद्धा के साथ है? है, तो यह सावाद पूछ भी कैसे सकते हैं? तुने एक बर भी श्रद्धा से पूछा कि उसके मन में कैसा रहा है? हाँ, श्रद्धा, बोलिये न, आप चुप क्यों है? हाँ, दीदू, बोलिये न, क्यों प्रॉपर्टी ट्रांसफर के पेपर हमारे मुह पे भाड़ दिया आपने? क्योंकि यह फैसला ताउ जी का था और यही उनकी आखरी इच्छा थी मैं सिर्फ उनकी आखरी इच्छा का आधर कर रही हूँ इतने साल शद्धा न इस परिवार को कुछ से आगे रख आज उसका असली चहरा देखे मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा कि वो प्यार, सब पे वो विश्वास, वो सब एक नाटक था अबै, हमेश रत्धा पर पूरा भरोसा है कि वो बिनावजय ऐसा फैसला कभी नहीं लेगी तुम पहले जाओ उसके पास और उससे बात करो हम अब अब अची तुम चिता हम उससे अखिर उसके मन में चलके आ रहा है बज़ा कैसे बताओ मैं आपको ताही जी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है लेकिन हमारे परिवार को मैं तूटने भी तो नहीं दे सकती है बाकियों को नहीं पता सकती न पर मुझे सफाई देनी होगी तुमें हमारा साथ लिया हुआ फैसला तुम एन वोके पर कैसे बदल सकती हूँ भोलो शर्दा में कुछ बूच रहा हूँ कीरती की वज़े से मुझे करना पड़ा अब है अखिर कर ही दिया दीदूने उन्हें जो करना था अच्छे बनने का नाटक करके पहले प्रोपर्टी ट्रांसवर के पेपर्स बनवा है और फिर उन पेपर्स को फाड कर हमारे मुझ पर फेग दिया हमारी ओकात दिखाने के लिए पैसो के लालच में वो इतना गिर जाएंगे हमने सोचा नहीं था पर आब हम कुछ नहीं कर सकते कीर्टी जाइदाद पे पहला हक अपसे उन्हीं का है और हमेशा उन्हीं का रहेगा एक तरीका है जिससे उनकी इस हरकत का ना हम मोट और जवाब दे सकते हम जानती उनसे कैस किसे बात करनी है बात करते सुना था मैंने कीर्टी को बाजार में किसी के साथ है यह किर्टी यह किससे बात कर रही है मार्केट में आपको इससे बहतर दाम आपके घर के लिए नहीं मिलेगा कीर्टी जी पर हमें अपना घर बेचना ही नहीं है मैं जानता हूँ कि आपके मन में क्या चल रहा है इसलिए कह रहा हूँ कि यह आपके लिए सबसे अच्छी टील है आराम से सोच कर बताईए इसा सूच भी कैसे सकती है वो सोचने ने तो दीदू ने ही मझबूर किया है न मा और वरु जी एक आदमी से हमारी बाद भी हुई है होगत अच्छी डील दे रहा है वो नहीं नहीं हम से नहीं होगा यह नहीं होगा दिलिब ची प्याहकर हमें इसी गर में लेकर आयती बहुत सारी आदे जुड़िये उनके साथ इस खर में वह आरुने भी इसी गर में अपने नन्ने पाउं से चलना शुरू किया था हम यह घर छोड़कर नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे नहीं जाने दूँगी मैं उन्हें ये घर छोड़कर हमारे परिवार को कभी तूटने नहीं दूँगी मैं परिवार में जब अपने ही धोखा देने लगे हम कैसे यहां रह सकते परुन जी इस घर के बड़े बेटे फिर भी अब है अपने आपको ऐसा जिम्मेदार दिखाता है जैसे वो इनसे भी बड़ा हूँ और दीदू दीदू तो हमें हमेशा से छोटा ही समझती है और इसी का फायदा चाची जी आप पे निकालती है कब तक सहते रहेंगी यह बेज़ती इससे तो अच्छा है कि सुकून से हम लोग अलग हो जाएं इसी में सब की भलाई है भलाई इसी में है कि हम पूरे परिवार के लोग एक साथ एक जट के नीचे रहें अलग होने का कोई सवाल ही नहीं होता कीरती को मैं यह कभी नहीं करने दूँगी काउची ने भले ही यह जाएदाद हमारे नाम की है पर इस पे सब से पहला हर उन्ही का रहेगा और फिलाल हमें इस घर को तूटने से बचाना है अमें पुद्धिमें आरे इस्लिमें, नद्धिमें आरे साथु माता रानी की कृपासित, आपका उप्रेशन अच्छे से हो गया अब आप बहुत जल्दी पूरी तरह से ठीक हो जाएं आईए अरे दादी आए आराम से थोड़ा, दादी अभी अभी होस्पिटल से आई है बेटा, आज दादी को दर्द रहेगा, एक दिन दादी को आराम करने दो यह आपके पिछले जन के अच्छे करनी है, जो आपको इतने अच्छे बेटे और बहु मिले और तुम दोनों धावी के हाथ के दर्द से हमेशा के लिए उन्हें छुटकारा दिलवा दिया जलो जलो, अब फैमिली फोटो कीचेंगे, ममा, आओ ना दादी, फोड़ो लेफ साइड आओ ना हाँ चलो बस पेटा, अब दादी को अराम करने दो श्रदा बेटा, जड़ा यहां के बैठो ना, हमें तुमसे बात करने सिया, इसे ठीक से टेबल पे रख देना श्रदा बेटा, हमें रितु ने बताया कि कैसे तुमने अपने जायतात का हिस्सा वरुन और कीर्थी को देने से मना कर दिया चलो, देर ही सही तुमने हमारी बात मानी और सही समय पे सही फैसला लिया देखो बेटा, हम नेना भावी को बहुत अच्छी से जानते हैं और शायद दिलिब भाई साब भी समझते थे कि उनके बेटे और बहु के सामने उनका मूझ खुलने से रहा वरुन और कीर्थी के हाथ से पैसे निकलते रहेंगे, खर्चे होते रहेंगे और नेना भावी का अपने घर पे नियंद्रन चला जाएगा नेना भावी, आप यहाँ हमें लगा श्रद्धा ने अपना हिस्सा देने से मना कर दिया है तो आप तो हमारे शकल भी नहीं देखना चाहेंगे तनुजा, हमारे लिए परिवार हमेशा पैसो से उपर रहा है और आप हमारा परिवार थी और हमेशा रहेंगे फिर चाहे कितना भी मन मुटाव क्यों ना नेना भावी घर की सबसे बड़ी है इन्होंने हमेशा हमारा सुन दुख में साथ दिया श्रथा बेटा, अब तानुजा को अंदर ले जाए, उन्हें आराम की संद्ध जरूरत जी, जड़ी, समय प्रिवाइब करें नहीं चाचु, वो पैंक वालोने बापा का डेट सर्टिफिकेट बांगा है मैं ले आओगा मेरे भी सर से एक बाप का साया उड़ गया मैं समझ सकता हूं तुम पर क्या पीतरी समझ सकती हूं मैं ताही जी को बहुत बुरा लगा होगा जो कुछ भी मैंने किया और मैं ये भी जानती हूं कि जब ताही जी को वजह पता चलेगी तब वो मुझ से नाराज नहीं होगी अगर अगर हम दोनों एक ही बात तो चाहते हैं न कि हमारा ये परिवार हमेशा एक साथ रहे है हलो मैंने बोला एना कि बार बार फोन मत करो अब यापका फोन उठाने के लिए भाहर आना पड़ा ठीक है, आप ये सब छोड़िये, सबसे पहले आप पेपर्स तैयार करवाई हैं, हाँ जी भावी, बहुत अच्छी लग रही हूँ और मेरे बालो का क्लिप जो इतनी सफाय से तुम्हे अपने बालों में लगाया है ना, कहां से सीखा चोरी करना, भावी, जो, मैं क्यो चोरी करूँगी, भावी क्यसी बात कर रहे हो, भावी, ये क्लिप तो, मेरी है, समझ में आया, और जो चोरी करके अपने बालों में लगा अख, आख, यह क्या बत्तमीज है भाबी, हो ज़गया है आपको? अच्छा, हम अपनी चीज वापस ले रहे हैं, तो हम बत्तमीज हो गए हाँ? और तुम जो छोरी करो हो सही! अजिए क्या हो गया है तुम दोनों को? क्यों अंदर चिला रहे हो अंदर तर चिलाने की आवज हो आ रही है तुम दोनों की हमसे क yapmış ऻुख रही है अपनी पैारी नननुत से पूछे है चोरी करना सिख गई है पता नहीं कहाँ से हमारी क्लिप चोरी कर गथी तु इस क्लिप की वज़े से चिला रही है, इतनी चोटी सी बात पर, क्या हो गया है तुझे? जिस क्लिप को दे के आप मूँ बना रही है न दीदू, बहुत प्यार से दी थी वारूं जिन्ने हमें, एक लिए बहुत माईने रखता है और ये ये चोरी कर रही थी, आपे सब को दूसरों की चीज हडपनी की आदत हो गए, हरे हमसे मांगती तो हम प्यार से दे दे देते न हे भगवार, मुझे समझ में निया रहे कि आपको कौन सी भाशा में समझाओं कि ये क्लिप मेरा है बाभी, इतनो शोर मचारी से पले कम से कम आप एक बार कमने में जाकर देख तो लेते, आपका कृपन वही कही पड़ा होगा, आरती सही कह रही है, ये क्लिप उसे मेरे समस्कारी है, प्यार से दूसरों की चीज को अपना बना लेती है, ये रहा है, देखो बेटा, हम नेना भाभी को बहुत अच्छी से जानते हैं, वरून और कीती के हाथ से पैसे निकलते रहेंगे, अच्छी होते रहेंगे, और नेना भाभी का अपने घर पे नियंत्रन चल और खुदी एक मा को उसके बेटे की खिलाब भड़का रही है, ऐसे जोड़ेंगे आप घर, ऐसे चलाएंगे परिवार, चरम भी नहीं आते आपको चाक्छी जी झाल्ड़्हांगे जी झाल्ड़ घर, क्पाणी एक माल भाज़णीर भाज्च्बें knowledge